शहर के संभाजी नगर और तहसील के तहत आने वाले तुपटकली तथा मांडवा ग्राम का जैसे अब corona संक्रमण के नए हॉस्पिटल में समावेश हो गया है। आए दिनों इन इलाकों में corona एक्टिव पॉजिटिव मरीजों की संख्या में धड़ल्ले से बढ़ोतरी हो रही है।
गुरुवार को तुपटाकली से 14 लोगों की रिपोर्ट पॉजिटिव आने की जानकारी कोविड केयर सेंटर के सूत्रों ने दी है। बीती रात तीन लोगों ने निगेटिव में तब्दील होने के बाद गुरुवार शाम तक तहसील के कुल एक्टिव पॉजिटिव मरीजों की संख्या एक सौ छियानवे दर्ज की गई। गौरतलब है कि बीते दिनों शहर के लगभग हर परिसर से corona एक्टिव पॉजिटिव मामले उजागर हो रहे थे, पर बीते सप्ताह से शहर के संभाजी नगर परिसर से धड़ल्ले से सामने आ रही पॉजिटिव मामलों की संख्या अब तक किसी भी परिसर या प्रभाग की तुलना में सबसे अधिक है। इसके अलावा ग्रामीण क्षेत्र में मांडवा ग्राम और तुपटाकली से रोजाना बड़ी संख्या में पॉजिटिव मामलों में बढ़ोतरी का दौर जारी है। कुल मिलाकर देखा जाए तो बीते दिनों की तुलना में प्रशासन द्वारा इन दिनों सख्ती से काम नहीं लिया जा रहा। बाजार खुले रहने के निर्धारित समय में भी शाम सात बजे तक की छूट दी गई है। ऐसे में बढ़ते corona मरीजों के आंकड़ों को देखते हुए दिग्रस तहसील वासियों के लिए ज्यादा सतर्कता बरतना बेहद जरूरी हो गया है। स्थानीय प्रशासन को सहयोग देते हुए अपना और अपनों का ख्याल रखना समय की मांग है। INBCN news के लिए दिग्रस से जुबैर खान की रिपोर्ट।